मेश आज का दिन सामान में रहेगा किन्तू पूरे दिन में कुछ रोमाचकपल भी मिलेंगे। आज हो सकता है कि आप समझ बूज से ना काम करके कुछ अपरत्याशित करें जिससे आपके मन को खुशी मिलें। किन्तु थ्यान रहे की ऐसा ना हो की कोई ऐसा नूत्सान हो जाए जिसके लिए आपको पच्ताना पड़े अपनी योग्यता पर भरोसा रखे और किसी की भी बात के कारण इतना प्रभावित ना हो की आपके आत्मविश्वास में कमी हो अपने आपको हर परिस्थिती में सयमित बनाए रखे प्रोफेशन कार्यक शेत्र में आपकी क्षमता की सराना होगी नौकरी ठूंड रहे हैं तो आज सफलता मिलने के अच्छे योग है लब रिष्टों में मिठास बनी रहेगी किसी नए रिष्टे की शुरुवात हो सकती है आज याद रखे कि अपने रिष्टों में आपका आत्म सम्मान बना रहे है ल्थ स्वास्थे सामान में रहेगा किसी पुराने रोह से निजात मिलने के लिए अपने प्रयास करते रहे जल्धी निजात मिलेगा व्रिष अनुसार आज का दिन परिस्थिती सामान में बनी हुई है लेकिन आपके मन में कई बातों के कारण तनाव और परिशानी रहे सकती है आज दूसरों की बातों में नाए अपनी सोच और समझ से भी काम ले जरूरी नहीं किसी और की सलाह आपके लिए लावकारी हो किसी करीबी जानकार से सामधान रहे नहीं तो आपको निराश होना पड़ सकता है आज मेडिटेशन आदी क्रियाओं में अपना थोड़ा समय बिताए आपके लिए या अच्छा रहेगा प्रोफेशन आज काम में फोकस बनाए रखे इधर उधर की बात में थ्यान देंगे तो आपका नूत्सान हो सकता है लब रिष्टों में आज कुछ तनाव उतपन्ध हो सकता है किसी भी रिष्टे में आत्मसम्मान बना कर रखे नहीं तो उस रिष्टे में कड़वाहत उतपन्ध हो सकती है हेल्थ स्वास्थे का थ्यान रखे तनाव से बचे मेडिटेशन इतियादी कोई अध्यात्मित सोच वाले काम से जुड़े मिथुन आज आप कुछ ऐसा करना चाहेंगे जिससे आपके जीवन में कई पुराने पटहर्म्स ब्रेक हो ऐसा जो आपके जीवन धरा को उचित गिशा में ले जाए जीवन की बॉल में कभी कभी व्यक्ति अपने जीवन के लक्षे को भूल जाता है आज उस लक्षे को जानने का प्रयास करें और उसकी और अग्रसर हो यदि आर्थिक रूप से स्थिती अनुकूल नहीं है तो जल्दी सामान्य हो जाएगी अपने आप पर भरोसा रखे प्रोफेशन यदि नया व्यापार आरंब करने का सोच रहे हैं तो लाब होगा धन लाब के योग बन रहे हैं लब परिवार अजनों के साथ थोड़ा समय बिताने से रिष्टों में बहुत सुधार आएगा अपनी सोच को अडियल ना होने देंगेल्थ अपने विचारों में नर्मी रखेंगे तो शरीर में भी रोगों से जल्ग निजात मिलेगा करका आज का दिन मन में दुई धाय बनी रहे सकती है किसी निर्णय को लेकर परिशान ना हो उसके बारे में पूरी जानकारी मिलने तक का इंतजार करें अपने मन की आवाज आवाशे सुने आज अपने मूब स्विंग पर नियंतरन रखें आज भावनाओं की अधिकता रहेगी जिस कारण आज लिया हुआ निर्णय गलत भी हो सकता है अपने गुस्से को शांतर रखने का प्रयास करें अपने आत्म विश्वास में आज कमी ना होने दे प्रोफेशन, कार्यक शेत्र में आज फोकस की कमी रहेगी यदिन ओकरी से जुड़े किसी मामले में दुविधा में हैं तो अपने सीनियर से सलहा करें लग, परिवार अजनों के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा विवहा संबंधित कोई निरने लेने से फले पूरी तरह से जाच कर ले पूरी जानकारी मिलने पर ही कोई निरने ले इंगेल्थ स्वास्थे का ठ्यान रखे नियमे त्यायाम से आपकी सेहत में बहुत सुधार होगा अल्टरनेटिव हीलिंग जैसे रिकी, प्रार्नित हीलिंग इतियादी से आपको लाभ होगा सिन्ध अनुसार आज का तिन कुछ परिशानी भरा हो सकता है जैसे जैसे पुरानी परिस्थितियां छूटती जा रही है मन में उदासी मसूस होगी किन्तु यह एक नए जीवन की और का संकेत भी है इस बदलाब को खुशी से अपनाए जो आपके जीवन के लिए सहायक नहीं है वह आपसे दूर हो जाएगा आत्मनिर्भरता की और कदम बढ़ाए प्रोफेशन, करियर लाइन बदलने का सोच रहे है तो यह समय उसके लिए उत्तम है लब, आज रिष्टों में कुछ बदलाब और परिवर्तन के कारण परिवार में स्थिती तनाव पूरण रहे सकती है किसी सामाजिक कार्य में सेवा करने से लाब मिलेगा कर दो कर दो कन्या आज का दिन अच्छा रहेगा जीवन और कार्यक्षेत्र में उन्नती के अफसर मिलेंगे इनका घर पूर लाब उठाए नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो आज सफलता मिलने के अच्छे आसार है परंतु स्थिर्ता आने में थोड़ा समय और लगेगा यदि कोई प्रोजेक्ट आरंब कर रहे हैं तो संसाधन की कोई कमी नहीं होगी एक समय में एक ही काम करें पूरे फोकस के साथ जल्द ही सफलता मिलेगी धन लाब के योग है प्रोफेशन कार्यक्षेत्र में आज स्थिर्ता की कमी रहेगी किसी नए प्रोजेक्ट में निवेश करने के लिए संसाधन आसानी से मिल जाएंगे लब प्रिष्टो में कोई दुविधा हो तो उसके लिए किसी से सलहा करें इस स्थिती में बहुत देर तक न रहे मेल्थ स्वास्थे सामानने रहेगा कोई रोग परेशान कर सकता है अपनी रोग प्रतिरोधक्षमता बढ़ाने का प्रयास करें तुला आज मन में असंतोष की भावना बनी रहेगी मित्रों से मेल जोल करने का मौका मिलेगा फिर भी मन में एक खाली पंसा मजूस हो सकता है थोड़ा समय मेडिटेशन में बिताए इससे आपके मन को शांती मिलेगी और अथ्याक्मिक प्रक्ति के लिए भी आए एक अच्छा कदम है विद्यार्थियों को पढ़ाई में ध्यान देने की आवश्यक्ता है नहीं तो भविश्य में परिशानी हो सकती है कमपटीशन परीक्षा के लिए थोड़ी और मेनत की जरूरत है प्रोफेशन, काम में आपका फोकस अच्छा बना हुआ है लेकिन अपने लक्षे को पाने के लिए थोड़ी और मेनत की आवश्यक्ता है लब, आज परिवार के साथ कहीं घूने की योगना बना सकते हैं किन्तु ध्यान रखे कि यह आपके काम पर कोई असर ना डाले हेल्थ, तनाब और चिंता के कारण सेहत में कुछ परिशानी हो सकती है व्रिश्चिक आज का दिन सामान में रहेगा किसी बात को लेकर परिशान है तो उसका जल भी हल मिलेगा अपनी कमियों की बजाए अपनी खूगियों पर ध्यान दे, अपने वा तावरण की नकार आत्मता से बचे, केवल अच्छी बातों पर ध्यान दे यदि आपको कोई नीचा दिखाने का प्रयास करे तो उससे प्रभावित ना हो अपने आप पर धरोसा रखे, आप अपने आप में पूरण हैं और योग्य हैं किसी भी बात में जल्दबाजी ना करें आज, समय के साथ सब ठीक हो जाएगा प्रोफेशन, कारक्षेत्र में किसी से अनबन हो सकती है, किन्तु नुकसान नहीं होगा बदलाव के लिए मानसिक रूप से तयार रहे लग, आप अपने साथ जैसा व्यमहार करेंगे, दूसरे भी आपके साथ वैसा ही व्यमहार रखेंगे इसलिए यदि आप अपने रिष्टों में अपनी मान प्रतिष्ठा बनाए रखना चाहते हैं तो अपने आत्मसम्मान को भी भी ठेस ना पहुचाएं मेल्थ रोग से जूच रहे हैं तो उसके लिए किये जा रहे प्रयास चल भी फलदायक होंगे अपने आप पर पूरा थ्यान दे, आज अपने लिए भी थोड़ा समय जरूर निकाले धन्वा आज का दिन सामान में रहेगा यगी किसी कारे में रिलंभ हो रहा है तो परिशान ना हो, उसे थोड़ा समय और लगेगा अपने मन का चैन ना गवाए, ठीरज से काम ले रिष्टों को लेकर आज का दिन अच्छा फलदायी रहेगा किसी नए रिष्टे की शुरवात हो सकती है रोमांटिक पार्कनर के साथ अच्छा समय बिताने को मिलेगा प्रोफेशन, कार्यक शेत्र में आज का दिन सामान में रहेगा नई नौकरी मिलने के आसार है किन्तु सोच समझ कर ही निरणय ले सकर्मियों से आज पूरा स्योग मिलेगा लब, अविवाहितों के लिए आज का दिन बहुत शुद रहेगा किसी नए व्यक्ती से मुलाकात हो सकती है जिसके साथ भवेश्य में अच्छे संबंथ बनेंगे हेल्थ स्वास्थे सामान्य रहेगा आज व्यायाम आदी के नियम में कोई बड़े फेर बदल ना करें जल्धी आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे मकर आज का दिन सामाजिक मेल जोल में व्यतीत होगा जान पचान बढ़ेगी जो की आपके लिए लाबकारी रहेगी आज आप में उर्जा की कमी नहीं है इसे उचित दिशा में लगाएंगे तो लाब होगा आज अपने लिए थोड़ा समय अवाश्य निकाले जीवन में स्थिर्ता के लिए अपने विचारों में स्थिर्ता लाने की आवश्यक्ता है अपनी सेहत का थ्यान रखे उतना ही कामक्रे जितनी शरीर की क्षमता हो प्रोफेशन, धन लाब के योग है आज किसी नए काम के लिए नीव रखने के लिए अच्छा दिन है लब, विवहा संबंधी निरने लेने के लिए आज का दिन शुद है कारे बिना विगं संपन्न हो सकते है स्वास्थे अच्छा रहेगा आपकी अच्छी सिहत के लिए की हुई मेहनत फल लाएगी कुम भाज धन लाब होने के योग है उतना ही काम करे जितनी जरूरत हो उससे अधिक आपकी सिहत और निजी जीवन दोनों पर नकारात्मक असर डालेगा रिष्टो मेन आपके जीवन में कई खूशिया है उन्हें सजोए जिस चीज की कमी है उस पर ही ठ्यान देंगे तो कभी भी खूशिया नहीं मिलेंगी आज आप में भावुकता अधिक बनी रहेगी ऐसी मनस्थिती में भव्यश्य से संबंधित कोई मत्वपूर्ण निरने ना ले नहीं तो गलती हो सकती है किसी शुब चिन तक से सलह आले प्रोफेशन कार्यक शेत्र में अपनी ब्यनत को बेकार ना जाने दे सोच समझ कर काम करे और अपना हत मांगने से ना कत्राए लब अपने आत्मसम्मान को बना कर ही कोई रिष्टा निभाए जिस रिष्टे में आत्मसम्मान नहीं होता उस रिष्टे में मिठास की कमी होती है हेल्थ अपनी सेहत का ध्यान रखने के लिए थोड़ा समय नेयमित रूट से अवाश्य निकाले बौसम के कारण आज कुछ परिशानी हो सकती है मीनाज मन में असंतोष और नकारत्मक विचारों के कारण परिशानी हो सकती है इसका सबसे अच्छा उपाय है क्रिया शीलता जिस चीज में मन लगता हो उससे अपना दिन शुरू करें रचनात्मक विचारों को वास्तविक्ता में ढालने का प्रयास करें इससे कार्यक शेत्र में सफलता मिलेगी और निजी जीवन में भी संतुष्टी रहेगी यात्रा का अफसर मिल सकता है आज किसी भी काम की शुरुआत करने के लिए अच्छा पिन है प्रोफेशन, कार्यक शेत्र में नए विचारों से लाभ होगा और उन्नती के अफसर मिलेंगे इस उर्जा का लाभ अवाश्य उठाए आज किसी रचनात्मक कारे से लाभ होगा लब, विष्टों में किसी भी बात से चिंतित ना हो परिस्थिती जल्धी आपके अनुकूल हो जाएगी अविवाहितों के लिए आज कोई अच्छा प्रपोजल आ सकता है हेल्थ स्वास्थे अच्छा रहेगा आपका पूरा साथ देगा किसी पुराने रोग से जल्धी निजात मिलेगा पूर्जा की कमी नहीं है उसे उचित गिशा में लगाए किसी पुराने बाएगी